सब्सक्राइब कीजिए Passi Champ channel को, साथ ही प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट मेडिकल टॉपिक सबसे पहले देखने के लिए।
देखिए, इस टैबलेट को ना as a emergency contraceptive pills के लिए बनाया गया था कि बाय चांस अगर आपके पार्टनर के साथ में अनप्रोटेक्टिव सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ है तो आपने इस टैबलेट को लेना है, या बाय मिस्टेक अगर आपने कोई प्रोडक्ट या बैरियर मेथड को यूज़ नहीं किया तो भी आप इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वही है कि या तो प्रॉपर नॉलेज नहीं होती है या फिर जो एडवर्टाइजमेंट होती है इस टैबलेट की वो प्रॉपरली नहीं होती, जिसके कारण लोगों को इस टैबलेट के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसके बारे में पता नहीं होता। कई लोग तो इस टैबलेट को खाने की तरह खाते हैं, ठीक है। तो आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि इस टैबलेट के कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और उसके रिगार्डिंग क्या करना चाहिए। तो welcome back guys to Passi Champ channel, और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे unwanted seventy two tablets के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, let's dive into it. तो गाइस देखिए, unwanted seventy two tablet के साइड इफ़ेक्ट्स को जानने से पहले आपको इस टैबलेट के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको पता नहीं है बिल्कुल भी तो आप आई के बटन पर क्लिक कर लेना, या फिर वीडियो के लास्ट में एक वीडियो है लेवोनोर्जेस्ट्रोल के ऊपर, और वो वीडियो देखना। उस वीडियो पर बहुत ही ज़्यादा अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। सारी चीज़ें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करी है कि इस टैबलेट को कब यूज़ करना है, कितनी इफेक्टिव होती हैं, किन लोगों को इस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, और इस टैबलेट के रिगार्डिंग जो कॉमनली क्वेश्चंस होते हैं उनके मैंने आंसर दिए हैं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है अगर आप unwanted seventy two tablets को यूज़ करते हैं। तो बैक टू the topic, इस वीडियो में डीपली डिस्कस करेंगे कि इस टैबलेट के कौन कौन से आपको साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए, इस टैबलेट के अंदर आपको लेवोनोर्जेस्ट्रोल वन पॉइंट फाइव मिलीग्राम में मिलता है। ये एज ए प्रोजेस्टेरोन जो फीमेल हार्मोन है उसी की तरह ही ये काम करता है, और वन पॉइंट फाइव एम जी काफ़ी हैवी डोज होती है एज ए हार्मोन, ओके। और जब आप इस टैबलेट को लोगे तो जो फीमेल का नेचुरल प्रोजेस्टेरोन होता है हार्मोन, उसी की तरह ये काम करता है, ठीक है। और आपको पता होगा अगर आप हमारी रेगुलर वीडियोस को देख रहे हैं तो मैं बारी बारी बताता हूं कि प्रोजेस्टेरोन के हाई लेवल के कारण ही आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है। और जब आपको ओव्यूलेशन होता है ना, ठीक है, ओव्यूलेशन के बाद फीमेल्स की बॉडी में प्रोजेस्टेरोन का लेवल सडनली इंक्रीज होता है, ठीक है। इस प्रोजेस्टेरोन के हाई लेवल के कारण ही फीमेल्स को मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है। और ये कब होगा? जो ओव्यूलेशन है, जो अंडा रिलीज होता है ओवरी से, उसके बाद, ठीक है। तो ये जो टैबलेट है इसमें प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। और जब आप इस टैबलेट को खाओगे तो आपकी बॉडी में क्या होगा, प्रोजेस्ट्रॉन का हाई लेवल होगा, लेकिन कितना, बहुत ज़्यादा होता है। जो नेचुरल हमारी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल है उससे काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी हैवी डोज होती है ये, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जब आप इस टैबलेट को खाओगे तो आपको वही साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं जो कि आपको अपने पीरियड साइकिल के दौरान देखने को मिलते हैं। क्या होता है आपके पीरियड साइकिल में, कईयों को सिर दर्द होता है, मूड स्विंग होता है, abdomen cramps, back pain, lower abdomen pain, nausea, vomiting, breast tenderness होती है, ठीक है, और डिजीनेस, चक्कर आते हैं, थकान, और जो जो फीमेल्स हैं वो इरिटेट हो जाती हैं, थोड़ा सा उनका जो नेचर है वो चिड़चिड़ा हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें पीरियड साइकिल के दौरान होती हैं। चूँकि ये टैबलेट एज ए प्रोजेस्ट्रॉन की तरह ही काम करती हैं, तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये आपको थोड़ी ज़्यादा दिखाई देंगी इस टैबलेट के लेने पर, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर भी ख़त्म नहीं होती हैं। देखिए, अगर आपने ये जो टैबलेट एक या दो बार पूरे साल भर में ली है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या होगा कि आपको ये प्रॉब्लम होंगी, साथ ही आप अगर अपनी पीरियड साइकिल के दौरान, मतलब कि सपोज करें कि आपका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल पीरियड की जो डेट है वो आपको बीस तारीख के अराउंड आती है, तो अगर आप ये टैबलेट दस तारीख के अराउंड लोगे तो आपको विड्रॉल ब्लीडिंग देखने को मिल सकती है। अब विड्रॉल ब्लीडिंग क्या होती है, देखिए कि जब आप इस टैबलेट को लेते हो तो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ता है। अब जब प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ेगा तो जो यूट्रस के अंदर की लेयर होती है, एंडोमेट्रियम लेयर होती है, ओवल्यूशन के बाद भी प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ता है, ठीक है, जिसके कारण यूट्रस अपने आप को प्रिपेयर करता है ताकि जो फर्टिलाइज एग है, जो एग आना है, अगर वो स्पर्म के साथ फर्टिलाइज हो जाता है तो यूट्रस को उसको नरिशमेंट देना होता है, पालना होता है, तो वो खुद को प्रिपेयर करता है, ठीक है। ये सिग्नल होता है जब प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ता है तो यूट्रस खुद को भी प्रिपेयर करता है ताकि वो आगे की जो मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान जो एग बना है उसको वो पाले, ठीक है। तो उसके लिए वो खुद को प्रिपेयर करता है। जो लाइनिंग बनती है, इनर मोस्ट लेयर की जो मोटाई है, जो थिकनेस है ना, वो इंक्रीज होती है, ठीक है। लेकिन बाय चांस अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता, मतलब जो एग रिलीज हुआ है, जो ओवम रिलीज हुआ है ओवरी से, अगर वो मेल के स्पर्म्स के साथ मिलता नहीं है तो फर्टिलाइजेशन नहीं होता, जिससे जो लाइन बनी थी, जो यूट्रस ने अपने आप को प्रिपेयर किया था, ठीक है, वो लाइन श्रेड हो जाती है, मतलब कि ब्रेकडाउन हो जाती है, जिससे क्या होगा कि जो लेयर बनी थी वो ब्रेकडाउन होकर ब्लीडिंग के रूप में शरीर से बाहर निकलती है, जिसे क्या बोला जाता है, पीरियड, मेंस्ट्रुअल साइकिल बोला जाता है।
ओके, तो जब आप इस टैबलेट को लोगे अपने पीरियड साइकिल से पहले तो बॉडी को क्या लगेगा कि जो प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ा है क्योंकि हाई डोज है। अब यूट्रस को क्या लगेगा कि आपने जो टैबलेट खाई है प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ा है। अब यूट्रस को तो यही है कि भाई प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ गया है तो मैं खुद को प्रिपेयर करूं, और यूट्रस की जो लेयर है वो थिक हो जाती है। ओके, अब थिक होगी और इस टैबलेट के डाइजेशन के बाद जब आपका शरीर इसको पचा लेगा तो प्रोजेस्टेरोन का लेवल जो था वो एकदम से कम होगा, है ना। कम होगा तो यूट्रस को लगेगा कि फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ और जिससे वो लेयर जो थी वो श्रेड हो जाएगी। इसी को बोला जाता है विड्रॉल ब्लीडिंग। ओके, अब ऐसा भी नहीं है कि देखिए आपकी जो लेयर है वो प्रोजेस्टेरोन का लेवल इंक्रीज हो और लेयर श्रेड हो जाए। अब लेयर को बनने में तो थोड़ा टाइम चाहिए ना, ऐसे बारी बारी तो लेयर बनेगी नहीं, ठीक है, तो इसको टाइम लगता है। अब एक बार जिनको विड्रॉल ब्लीडिंग हो जाती है उनको next menstrual cycle exact four weeks के बाद आता है। तो काफ़ी सारी फीमेल्स हैं वो कंफ्यूज हो जाती हैं कि हमें पीरियड साइकिल नहीं आया, या फिर जो पीरियड साइकिल था वो प्रोलोंग हो गया, काफ़ी देरी से आ रहा है, या एब्सेंस हो जाता है कईयों का। ये सारा का सारा खेल जो है वो प्रोजेस्टेरोन के हाई लेवल के कारण होता है। इसीलिए आपने सुना भी होगा कि इस टैबलेट को बारी बारी नहीं लेना होता। वो इसीलिए बोला जाता है क्योंकि बॉडी को इस टैबलेट को डाइजेस्ट करने में काफ़ी टाइम लगता है, क्योंकि ये टैबलेट एक हाई डोज प्रोजेस्टेरोन की होती है। और जब आप इस टैबलेट को खाते हो, खाने के बाद जो आपकी बॉडी में जो हार्मोन्स का बैलेंस था ना वो गड़बड़ा जाता है, अनबैलेंस हो जाता है सारा कुछ। और इसको सेटल होने में कम से कम तीन महीने लगते हैं, मतलब कि थ्री मेंस्ट्रुअल साइकिल जब तक नहीं आते तब तक आपकी बॉडी सेटल नहीं होती है। अगर आप इसको बारी बारी लोगे तो क्या होगा, बॉडी को टाइम मिलेगा नहीं मिलेगा। आप भी ट्वेंटी फोर आवर काम करते हो, आपको भी रेस्ट की ज़रूरत होती है, है ना, ऐसे ही आपकी बॉडी को भी ज़रूरत होती है। लेकिन अगर आप बारी बारी इस टैबलेट को लोगे तो बॉडी एडजस्ट नहीं कर पाती है, फिर आपका पीरियड साइकिल था वो डिस्टर्ब हो जाता है, मतलब कि फिर इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल देखने को मिलता है, हैवी ब्लीडिंग, लाइट ब्लीडिंग देखने को मिलती है, कई लोगों को पी सी ओ डी हो जाता है। तो ये सारा जो खेल है वो इसकी डोज पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। तो इस टैबलेट के जो पॉसिबल साइड इफेक्ट्स थे वो मैंने आपको बता दिया। लेकिन इस टैबलेट को अगर एक या दो बार ले रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल था वो तीन मेंस्ट्रुअल साइकिल में सेटल हो जाएगा और जो फोर्थ मेंस्ट्रुअल साइकिल था वो नॉर्मल आएगा। लेकिन अगर आप इस टैबलेट को बारी बारी लोगे तो क्या होगा, देखिए अगर आप इस टैबलेट को बारी बारी लेते हो, जो आपका हार्मोन्स बैलेंस था खास तौर पर प्रोजेस्टेरोन और ईस्ट्रोजन का, वो क्या होगा, अनबैलेंस हो जाएंगे, जिसके चलते आपको पी सी ओ डी की प्रॉब्लम हो सकती है। क्यों होगी? क्योंकि जो थायराइड ग्लैंड था वो भी डिस्टर्ब हो जाता है।
ठीक है। अब थायराइड के जो हार्मोन्स होते हैं टी थ्री, टी फोर या थायरोक्सिन, वो डिस्टर्ब होंगे और वो क्या आगे प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कि आपको पी सी ओ डी हो जाएगा, पी सी ओ डी हो जाएगा या फिर ओवरियन सिस्ट या फिर कईयों के जो यूट्रस है उसमें फाइब्रोइड हो जाते हैं। अगर यूट्रस में फाइब्रोइड होंगे तो आगे कंसीव करने में बहुत प्रॉब्लम्स आती है, आपने सुना भी होगा काफ़ी, है ना। तो अगर आप ये टैबलेट को एक आधी बार ले रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, इसके बहुत कम साइड इफेक्ट्स हैं जो कि आपके जो तीन मेंस्ट्रुअल साइकिल हैं उसमें सेटल हो जाएंगे। लेकिन बारी बारी आप इस टैबलेट को सब्जी की तरह, टॉफ़ी की तरह खाओगे तो आपको बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलेगी। फिर आपको हार्मोनल थेरेपी और कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी लेनी पड़ सकती है, ठीक है। तो इस टैबलेट को आप यूज़ करें, इस टैबलेट का यूज़ भी करने के लिए बनाया, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि इस टैबलेट को मत लें। इस टैबलेट का जो यूज़ है एज ए कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स के रूप में ही करें, ना कि इसका यूज़ रेगुलर बेसिस पर करें। ओके, तो आशा करता हूँ ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रखता होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो गाइज़ मुझे आपका कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे फिट।